Hello everyone, my name is Raman and welcome to CA Raman Luthra classes. तो unionbank of India का एक MEGA RECRUITMENT आया है जिसमें अलग अलग प्रोफाइल के लिए टोटल 606 वैकेंसी आई है। बट आप और मैं जो बात करेंगे वो एक प्रोफाइल के लिए करेंगे जो कि है मैनेजर क्रेडिट की। सिर्फ क्रेडिट की बात क्यों करी जा रही है? क्योंकि CA Raman Luthra classes credit related exams के लिए प्रिपेयर कराने के लिए स्पेशलाइज करता है। मैंने खुद एज ए क्रेडिट मैनेजर काफी बैंक के लिए काम कर रखा है। जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है इस प्रोफाइल के अंदर वो है 371। 606 वैकेंसी में से क्रेडिट प्रोफाइल के ऊपर वैकेंसी है 371। तो अगर आप बैंक में काम करने का सोच रहे हैं, आप एक फ्रेशर हैं, तो आप इस प्रोफाइल को चूज कर सकते हैं क्योंकि काफी बैंक्स क्रेडिट की पोस्ट के ऊपर रिक्रूटमेंट लेके आते रहते हैं। अब हम इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे क्रेडिट वाली प्रोफाइल के रिस्पेक्ट में कि क्या सिलेक्शन का प्रोसीजर है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, क्या वर्क एक्सपीरियंस का रिक्वायरमेंट है, वो सारी बातें हम पढ़ेंगे। सबसे पहली बात, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है 371, उसको डिवाइड करा गया अलग अलग कैटेगरी में। एससी के लिए 56, एसटी के लिए 28, ओबीसी के लिए 100, ईडब्ल्यूएस 38 एंड अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 149। आपकी एप्लीकेशन फिल करने की डेट आज से ओपन हुई है थर्ड ऑफ फरवरी से, ये ओपन रहेगी ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी तक। अब देखते हैं कि आप एलिजिबल है कि नहीं इस एग्जामिनेशन के लिए। सबसे पहली बात, सैलरी का आपको समझ में आता है ना, यहाँ पर 48,000 का बेसिक पे रखा गया और इसमें डीएनएस अलाउंस अराउंड 50% होता है, तो 72,000 के अराउंड आपकी सैलरी आने वाली है। चलो जी बात को देखते हैं जी, इन्होंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन और वर्क एक्सपीरियंस के बारे में क्या बोला, जो दोनों के दोनों थोड़े से हार्श हैं। स्केल 2 की जॉब है, इन्होंने बोला असेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है, आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए और उसके अंदर मिनिमम आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। किसी भी डिसिप्लिन में बैचलर्स डिग्री है उसमें अगर आपके 60% मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल हैं। साथ में क्या बोला, अगर S C, S T, OBC, PWD candidates हैं उनके लिए 5% मार्क्स का रिलैक्सेशन है, 55% मार्क्स अगर उनके हैं तो वो एलिजिबल है। यहाँ पर जो थोड़ा सा क्या कहते हैं हार्श बात बोली गई वो ये है कि कैंडिडेट्स जिनके पास प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, बोला उनको प्रेफरेंस दी है। पहली बात वो असेंशियल नहीं है, बट यहाँ पर मार्क्स की कोई रिलैक्सेशन नहीं दी। जनरली जो भी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन होल्डर्स होते हैं उनके लिए मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती, जो यहाँ पर नहीं बोला गया। अब क्या पता इस बात के ऊपर कॉरिजेंडम आगे जाके आए। पहले भी ऐसे एग्जामिनेशन है जहाँ पर लिख दिया गया था कि C A, C W A, C F A, F R M इनको प्रेफरेंस दी जाएगी, बट इनके अंदर मार्क्स की बात को क्लैरिफाई नहीं करा गया था। क्या पता आगे जाके क्लैरिफिकेशन आ जाए, और क्या पता अभी भी आप अगर आप एप्लीकेशन फाइल करें तो वो C A, C W, C F A की बेसिस पे आपके एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर ले। तो ये आप जाके चेक करेंगे और फिर आप कमेंट कर देंगे कि हाँ सर हमारे बैचलर्स डिग्री में 60% मार्क्स नहीं है और हमने सी ए लिखा, सी डब्ल्यू लिखा, सी एफ ए लिखा, फिर भी हमारी एप्लीकेशन का वो एक्सेप्ट कर रहा है, हम, हमें लगता है हम एलिजिबल है, ठीक है ना। तो हम वेटिंग इसके ऊपर कोई कॉरिजेंडम है, नहीं तो आप एप्लीकेशन फिल करके ट्राई कर सकते हैं। वर्क एक्सपीरियंस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है 3 साल का।
दिक्कत की बात क्या है, यहाँ पर बोला है स्केड्यूल्ड पब्लिक सेक्टर बैंक या स्केड्यूल्ड प्राइवेट सेक्टर बैंक में होना चाहिए। तो यहाँ पर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के वर्ड नहीं लिखा, एनबीएफसी, आरआरबी वगैरह उन सबको इनएलिजिबल कर दिया गया। स्केड्यूल्ड पब्लिक सेक्टर बैंक जो 12 बैंक है या फिर आपके प्राइवेट सेक्टर बैंक में आप काम कर रहे हैं क्रेडिट प्रपोजल्स के ऊपर। अब क्रेडिट प्रपोजल भी सिर्फ एमएसएमई एंड कॉर्पोरेट क्रेडिट के रिस्पेक्ट में, जो कि बिजनेस लोन में आता है। यहाँ पर माइक्रो लोन, मुद्रा लोन वगैरह वो भी आ जाएंगे क्योंकि वो एमएसएमई सेक्टर के अंदर है, बट और कोई रिटेल लोन नहीं आएगा। अगर आप रिटेल लोन का क्रेडिट प्रपोजल कर रहे हैं तो वो नहीं आएगा। आपका सिर्फ कॉर्पोरेट क्रेडिट जो बिजनेस लोन है, CC, OD, letter of credit, non fund based, fund based facility कुछ भी कर रहे हैं तो आप एलिजिबल हैं। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थोड़ा सा हार्श है, वैकेंसी का नंबर 371 है, तो I am expecting जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अप्लाई करेंगे इस पोस्ट के लिए वो काफी कम रहने वाले हैं। अगर आप क्या कहते हैं, आपके पास सारे के सारे ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस है और आपने जॉब छोड़ दी थी किसी और जॉब के लिए प्रिपेयर करने के लिए, आप वापस से जॉब में आने का सोच रहे हैं तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और अगर आप स्विच करने का भी सोच रहे हैं तो ये काफी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि रिलेटिवली जो इसके अंदर कॉम्पिटिशन का लेवल है वो कम रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे, बोल रहे जी पहले आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन लेंगे और जीडी क्या पता हम आपका लें, जो कि नहीं लिया जाएगा, जनरली नहीं लिया जाता, होगा नहीं, काफी कम बच्चे होने वाले, सीधा इंटरव्यू होगा आपका। ऑनलाइन एग्जामिनेशन क्लियर करो फिर इंटरव्यू जाके बैठ जाओ। चलो अब इसके एग्जामिनेशन में बोला कि आपसे कोई इधर उधर के सब्जेक्ट्स नहीं पूछे जाएंगे, आपसे सिर्फ प्रोफेशनल नॉलेज पूछी जाएगी जो आपके क्रेडिट के प्रोफाइल के अंदर यूज आती है, उसके प्रोफेशनल नॉलेज के ऊपर आपके पर 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो 2 मार्क्स ईच के होंगे। 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 200 मार्क्स हो गए। अगर आप सही करेंगे तो एक क्वेश्चन पे 2 मार्क मिलेंगे, गलत करेंगे तो 0.5 मार्क्स काट लिए जाएंगे। ठीक है जी, आपको 2 आवर्स का टाइम मिलेगा। और ये मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि ये वाले कोई इजी लेवल के क्वेश्चन नहीं आते। आप कह रहे हो कि सर हमारे को 4-5 साल का एक्सपीरियंस है बैंक में काम करने का, ये तो हम ऐसे निकाल लेंगे। नहीं जी, ऐसा नहीं होता। जो प्रैक्टिकल लाइफ में हम काम करते हैं, मैं भी ऐसा क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने भी काम कर रखा है, तो प्रैक्टिकल लाइफ और थ्योरेटिकल जो बातें लिखी हुई हैं उसमें कहीं ना कहीं डिफरेंस रहता है। आप जो प्रैक्टिकल लाइफ में काम करें उसमें आप अपनी बैंक की क्रेडिट पॉलिसी को भी फॉलो करते हैं, बट यहाँ पे जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो purely Reserve Bank of India के जो नॉर्म्स है उनके ऊपर होने वाला है, वहां से क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं जो डिस्कनेक्ट होगा आपका, तो उसको आप कवर कैसे करेंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर्स डायरेक्शन को फॉलो करके। अभी हम क्या कहते हैं इसकी प्रिपरेशन के बारे में भी बात करते हैं। अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो एक बुक जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रेलिवेंट है, वो है आईआईबीएफ की, Indian Institute of Bank and Finance की Bankers Handbook on Credit Management. ये बुक को आप रेफर कर सकते हैं।
आप इसको डायरेक्टली रेफर नहीं करेंगे। बोलने का तरीका क्या है सर, बोलना क्या चाहते हो बताओ आप। आप इस बुक को लेकर आएंगे, अगर आप सेल्फ स्टडी करने आते हैं इसको रीड करेंगे। यहाँ पर अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर का मेंशन कर रखा है, इसमें बड़े सारे टॉपिक ऐसे हैं जैसे अगर एक्सपोर्ट फाइनेंस हो गया, सीसीओडी हो गया, directly Reserve Bank of India के सर्कुलर्स को, मास्टर सर्कुलर को, डायरेक्शन को कॉपी पेस्ट कर रखा है, बट उसके अंदर भी चेंजेस आते रहते हैं ना, बट ये बुक अपडेटेड नहीं है उस रिस्पेक्ट में। तो जहां पर भी सर्कुलर्स का मेंशन कर रखा होगा वहां पर आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर जाके अपडेटेड सर्कुलर्स एंड डायरेक्शन को रेफर करेंगे, ठीक है ना। चलो जी, अब आपके सामने मैं Syllabus लेकर आता हूँ। ये Syllabus मैंने डिजाइन क्या किया था, मैंने भी इसी बुक से रेफर किया था। इस बुक से रेफर करके मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया था आज से दो साल पहले, और इस Syllabus को अलग-अलग इंस्टीट्यूट ने अब कॉपी, कॉपी कर लिया। एक टीचर ने तो कॉपी तो किया ही किया, उन्होंने बताने के तरीके को भी कॉपी कर लिया। जैसे मैं ये बक्से बना के बताता हूँ ना, वो बक्से भी उन्होंने वैसे ही बनाने स्टार्ट कर दिया कि भाई ये मॉड्यूल ऐसे पढ़ेंगे ये, बट अच्छी बात है वो सही सारे के सारे अब सही पढ़ा रहे हैं। तो हम डिस्कस करते हैं कि आपको कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, इस मॉड्यूल के अंदर क्या-क्या कवर होगा। पहले मॉड्यूल वन है बेसिक नॉलेज ऑफ क्रेडिट, जिसके अंदर principle of lending, credit policy, type of borrower, credit delivery, appraisal, rating वगैरह क्या होता है। इसमें एक से पांच क्वेश्चन की रेंज में आपके आ सकते हैं क्वेश्चन, ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे, बट ये एक आपको आइडिया देगा नेक्स्ट मॉड्यूल के लिए कि आपको अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस करना है तो उसमें क्रेडिट का एंगल कैसे आएगा, ठीक है ना। तो एक बेसिक मॉड्यूल है। मॉड्यूल टू की अगर बात करें तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, इसमें स्केड्यूल थ्री आता है। स्केड्यूल थ्री के अंदर भारी अमेंडमेंट्स करी गई है, ईयर टू जीरो टू वन के अंदर, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर अमेंडमेंट्स आई थी, जिधर से आईबीपीएस क्वेश्चन पूछता है। अब इसमें जो मेजॉरिटी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, हंड्रेड क्वेश्चन है, तो आप प्रिपेयर्ड रहिए कि आपके दस से पंद्रह क्वेश्चन रेशियो एनालिसिस के होने वाले हैं। अब रेशियो एनालिसिस आपको तभी समझ में आएगा जब आपको balance sheet, profit and loss वगैरह अच्छे से समझ में आती हो। तो उसके ऊपर आपको ढेर सारे एमसीक्यूज मेरे वाले कोर्स में मिल जाएंगे, लेक्चर्स भी मिलेंगे और एमसीक्यूज भी मिलेंगे। अगर आपको लगता है कि आपका ये सारा का सारा नॉलेज क्लियर है तो आप एमसीक्यू से उसको चेक कर सकते हैं। रेशियो एनालिसिस के भी ढेर सारे आपको एमसीक्यूज मिलेंगे अटेम्प्ट करने के लिए बैलेंस शीट की फॉर्मेट के अंदर। चलो जी, आपका नेक्स्ट मॉड्यूल आता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। अब ये वाला जो मॉड्यूल है इसको आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ज्यादा यूज नहीं करते, बट यहाँ से institute of banking personnel selection question पूछता है। अगर मैं टर्म लोन के असेसमेंट की बात करूँ तो वहां पे कहीं ना कहीं कैपिटल बजटिंग वगैरह आपको प्रैक्टिकल लाइफ में आप कम यूज करते होंगे, बट आपको थ्योरेटिकल पार्ट के अंदर उसको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर capital budgeting, financial decision leverages जो होते हैं, आपका ऑपरेटिंग लेवरेज, क्या कहते हैं, फाइनेंशियल लेवरेज वगैरह, वो सारा आपको पढ़ना पड़ेगा। सोर्सेज ऑफ बिजनेस फाइनेंस में कॉस्ट ऑफ इक्विटी क्या होता है, कॉस्ट ऑफ डेट क्या होता है, time value of money, basics of derivative, Indian financial system कैसे वर्क करता है, इसमें रेगुलेटरी बॉडी, अलग-अलग जो रेगुलेटरी बॉडी है वो किस किस इंस्ट्रूमेंट को रेगुलेट करती है, किस मार्केट को रेगुलेट करती है, money market, capital market instruments अलग-अलग फॉर्म में, ठीक है जी। तो ये थोड़ा सा आपके लिए नया रहने वाला, आप इसके ऊपर अगर इसको प्योर रीडिंग और एमसीक्यू के फॉर्म में ही आप क्लियर कर सकते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन है तो एक अलग-अलग एरिया से आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही टॉपिक पे आपको बड़े सारी चीजें मिल जाएंगी।
ओके जी, मॉड्यूल फोर की अगर बात करेंगे तो क्रेडिट मैनेजमेंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पर। अब क्रेडिट मैनेजमेंट आपको आता होगा, प्रैक्टिकल लाइफ में इसके ऊपर काम कर रहे होंगे। आप जनरली जो काम कर रहे होंगे वो तीन चार एरिया के अंदर कर रहे होंगे। आप वर्किंग कैपिटल में काम कर रहे होंगे, सीसीओडी, टर्म लोन थोड़े बहुत कर लेते होंगे, बट यहाँ पर आपको क्वेश्चन अलग अलग चीजों से पूछे जाएंगे, जहाँ पर working capital, invoice discounting, term loan, export finance, packing credit, pre shipment, post shipment, यहाँ से डिटेल में क्वेश्चन आएंगे। जो बेस्ट सोर्स है, अगर आप सेल्फ प्रिपेयर करेंगे, best source is Reserve Bank of India के सर्कुलर्स, मास्टर सर्कुलर्स, बड़े बड़े सर्कुलर्स। मैंने भी आपको डायरेक्टली वहीं से पढ़ाया अपने कोर्स के अंदर, ठीक है जी। नॉन फंड बेस्ड फैसिलिटी की बात करेंगे तो लेटर ऑफ क्रेडिट हो गया। अब लेटर ऑफ क्रेडिट के ऊपर जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डायरेक्शन है वो तो इंपॉर्टेंट है, बट साथ में यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट है यूसीपीडीसी, डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट का एक क्या कहते हैं प्रैक्टिसेस है, वहां से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। बैंक गारंटी को एक्सेप्टेंस ऑफ बिल, इन सब के ऊपर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर्स को ही आप रेफर करेंगे, वहीं से क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्टली उठ के क्वेश्चन आते हैं। आपका लास्ट क्या कहते हैं मॉड्यूल आता है, यहाँ पर ये बातें आप अपने क्या कहते हैं अभी क्रेडिट अप्रेजल के प्रोसेस में यूज नहीं करते, बट बैंकिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि बेजल नॉर्म्स। अब बेजल नॉर्म्स का आपके क्रेडिट प्रोफाइल से कोई लेना देना नहीं है, बट क्वेश्चन आते हैं। आईआरएक नॉर्म्स की अगर बात करें तो ये इम्पेयरमेंट ऑफ एक असेट का टॉपिक होता है, जहां पर आप क्या कहते हैं बैंक के जो लोन्स हैं उनको एनपीए क्लासीफाई करते हैं। तो यहाँ पर इनकम रिकॉग्निशन और असेट की क्लासिफिकेशन के ऊपर बात करी गई है, तो एनपीए क्लासिफिकेशन आ गया, इनकम को कब रिकॉग्नाइज करना है कब नहीं करना, वो सारी बातें यहाँ पे करी है। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग आपको अपने एमएसएमई के रिस्पेक्ट में पता है, बट वैसे आठ सेक्टर है तो उसके बारे में भी आपको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का पूरा का पूरा डायरेक्शन को रीड करना है, ठीक है जी। अलग अलग गवर्नमेंट स्कीम्स होगी, अगर बात करें आपके एग्जामिनेशन के लिए तो मुद्रा स्कीम एक इंपॉर्टेंट हो जाती है, बट जो गवर्नमेंट अलग अलग स्कीम लेकर आती है एमएसएमई सेक्टर के लिए, वो सारी की सारी आपकी इस एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। एजुकेशन लोन इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ एक्ट्स इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कंपनीज एक्ट भी आता है, कंपनीज एक्ट में अगर मैं एक चैप्टर की बात करूँ चार्जेस की, तो वहां से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो सरफेसी एक्ट इंपॉर्टेंट है, insolvency and bankruptcy code important है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट इंपॉर्टेंट है, payment and settlement system act important है। बस यही आपके एग्जामिनेशन के लिए मतलब इनफ रहेगा। साथ में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर्स आपको पढ़ने ही चाहिए, वो भी आपके कोर्स में कराया जाएगा, साथ में यूट्यूब पे भी कराया जाएगा। अगर आपको कोई डाउट आता है तो एप्लीकेशन पे जाके आप मैसेज डाल सकते हैं इस पर्टिकुलर कोर्स के रिस्पेक्ट में। अगर आपको गाइडेंस चाहिए कि आपको ये पेपर देना चाहिए नहीं देना चाहिए, या फिर इसके लिए कैसे अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए, तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसका कोर्स मेरे एप्लीकेशन पे बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे अवेलेबल है, अराउंड 2500 टू 3000 की रेंज में होगा। कुछ डिस्काउंट कोड लगा के आप जाके उसको रेफर कर सकते हैं। इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। ओके टाटा, बाय बाय। ये सारे के सारे स्टूडेंट्स देख लो यार, सिलेक्शन होते रहते हैं, 21 से स्टार्ट किए और सिलेक्शन आ रहे हैं इसके अंदर। ओके जी, बाय बाय।